पैंसन भोग्यों के लिए एक बार फिर से जवरदस्ट खबर लेकर हाजिर हो चुए हैं। आपको बता दें कि सरकार की तरफ से हाले में एक जवरदस्ट खबर जारी की है जिसके अंतरगत आप जवरदस्ट लाव अपनी पैंसन योजना के अंतरगत ले पाएंगे। दोस्तों आप बता दें कि सरकार की तरफ से अब हर राज्य में पैंसन बढ़ोतरी की जा रही है। जिन राज्यों में तिमाही पैंसन दी जाती है। तिमाही पैंसन दी जाती है अब सरकार दोस्तो उन राज्यों में भी हर महीने पैंसन देना शुरू कर रही है हलाकि काफी वैक्तिय से हैं जो नहीं जानते हैं कि दोस्तो उनके राज्यों में भी हर महीने पैंसन दी जाती है जी हाँ आपने सई सुना है जिन राज्यों में तिमाही पैंसन दी जा रही है उस राज्यों में पैंसन लावारती हर महिने भी पैंसन ले सकते हैं और उतने ही पैंसन ले सकते हैं जितनी तिमाही पैंसन सरकार की तरफ से दी जा रही है मालनी जे कि अगर आपको तीन महिने के उपरांद सरकार की तरफ से तीन हजार रुपे दिये जाते हैं तो दोस्तो इस तीन हजार रुपे को आप हर महिने भी प्राप्त कर सकते हैं लेकिन इसके बारे में सभी वैक्ती नहीं जानते हैं तो यह पैंसन आपको किस प्रकार से मिलेगी इस पैंसन को लेने के लिए आपको किन नियमों का पालन करना होगा इनके हर महीने तीन हजार उपे लेने के लिए आपको किन नियम और सर्तों को पुरा करना है इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बतान जा रहे हैं बस आपसे हमारा चोठान निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं क्या है तो किरप्या वीडियो को लाइक कर देजे और जाज़्यादा वीडियो को सेर भी कर देजेगा चलिए वीडियो को सुर करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं तो देखे परदेश सरकार की तरफ से जारी की गई बड़े अपडेट में यह बड़ा फैंसला लिया गया है प्रन्तु आपको जरूर जा लेना चाहिए कि सरकार जो तीन हजार रुपे तिमाही दिव्यांगों को दे रही है सरकार उनके एकाउंट में भेज रही है तो दोस् आई हुई है जिसके अंतरगत पैंसला वारती हर महीने तीन हजार रुपे पैंसल ले सकते हैं और दोस्तों इसमें आपको अपनी जेव से एक भी रुप्या देने की आउशकता नहीं पड़ेगी जब आप आविदन करेंगे तो कुछ दिनों बाद आपके अकाउंट में प द्वा महिलाई भी होती हैं जिनको सरकार की तरब से पैंसल का लाव दिया जाता है लेकिन उन में से काफी व्यक्तिय से होते हैं जो हर महीने पैंसल लेने के पात्र होते हैं लेकिन उन्हें मालूम ही नहीं होता है कि वह हर महीने भी पैंसल ले सकते हैं बस्वे सरकार की तर कि आप अपने जिले का नाम या फिर आप अपने राज्य का नाम हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएगा। तो आपकी डबल तिबल पैंसन हो जाएगी बस आपको एक छोटा सा कारिय करना होगा। तिक दोस्तों जैसे कि आप से भी जानते हैं कि परदेश सरकार के इंतरकत आने वाले पैंसन भोग्यों को बहुत जल्द पैसा मिलने वाला है। साथी 500 रुपे बढ़ा कर वहें पैंसन दे जाएगी। इसका ऐलान भी सरकार की तरफ से क्या गया था कि पैंसनलावारतियों के बैंक खातों में सरकार 500 रुपे बढ़ा कर लाब देने वाली है, 1000 रुपे और 1500 रुपे और 3000 रुपे तक पैंसनलावारतियों को सीधा बैंक एकाउंट में ट्रांसपर के 15 रुपे भी हर महीने पैंसनलावारतियों को मिल रहे हैं और 3000 रुपे भी पैंसनलावारतियों को मिल रहे हैं बस फर्क इतना है कि दोस्तों काफी वैक्ती तीमाही पैंसनल लेते हैं तो जिन वैक्ती को पता है कि हर महीने भी पैंसनल मिलती है तो वह हर महीने भी 3000 रुपे ले रहे हैं अगर आप लाइव और प्रूब के साथ कहेंगे दोस्तो हम आपको लिष्ट में उनके नामें बताएंगे और लिष्ट में वह राज से भी हम आपको दिखाएंगे बस आपको कमेंट करना होगा प्रूब के साथ हम आपको आपको वह लिष्ट दिखा देंगे बस सभी दिव्यांगों को दे जाएगी तो जो तिमाही पैंसन व्यक्ति जो लेते हैं तिमाही पैंसन अब है दोस्तों हर महिने भी पैंसन ले सकते हैं और तीन हजार रुपे ही पैंसन सरकार की तरफ से ले सकते हैं किस प्रकार से तो द्यान दिजगा देखिए मोधी सरकार प्र दिये जाएंगे अब दोस्तो अगर आपका पैंसन रुका हुआ है और आपको कावी समय हो गया है आपको आपका पैंसं नहीं मिला है तो आप पैसा अपने बेंक खाते में ट्रांसपर क्रा सकते हैं बस आपको वह गलती देखनी होगी जो आपको पैंसन लेने से रोक रही है या फिर आपकी पैंसन उन गलतियों से रुके हुई है तो उस्तों आप तुरंथी अपने बैंक में जाकर अपनी KYC को जुरूर करेगा उसके बाद आपका जो पैसा है आपके एकाउंट में आएगा देखें बैंक में जाकर आधार कार्ड और पैंकार्ड मोबाइल नंबर जमा आपको कर देने हैं जिसे कि आपकी रुके हुई पैंसन भी आप तक पहुंचाएगी अब बात करते हैं कि तिमाही पैंसन जो आपको मिल रही है वे हर महिने आप कैसे ले सकते हैं तो ध्यान दीजेगा देखें आकोदा दें कि बैंक खाते में केवाईसी नहीं अगर वेक्ति होती है तो उन्हें ने तो तिमाही पैंसन मिलेगी और नहीं हर महिने पैंसन मिल पाएगी इसलिए उन्हें यह कार्य कराना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तो इसलिए पैंसन लावारतियों को बड़ी प्रिशोनियों का शामना करना पड़ रहा है अब दोस्तो जो सरकार की तरब से आप हर महिने पैंसन लेना चाहते हैं यह इसकीम केवल और केवल उत्तर परदेश की दिव्यांग पैंसन लावारतियों के लिए है जी हाँ आपने सही सुना है क्योंकि दिव्यांग व्यक्ति भी दोस्तो हर तिमाही पैंसन ले रहे हैं हर महिने के दुशार एक हजार रूपी पैंसन और तिमाही पैंसन तीन हजार रूपी पैंसन ले रहे हैं लेकिन अगर व यांग पैंशन और दोस्तो विद्वा पैंशन को सुरू क्या गया है आप सभी जानते हैं लेकिन आपको बताना चाहेंगे कि सरकार की तरफ से एक चोती पैंशन भी सुरू की गई है जिसका नाम है कुष्ट अवस्था पैंशन जो वैक्ति कुष्ट रोग से ग्रस्थ हैं व से कुष्ट वस्था पैंशन के अंत्रगत तीन हजार रुपे महिना पैंशन देते हैं और साथ ही आप बता दें किसमें दोस्तो आपकी जो दिव्यांगता सर्टिफिकेट मांगा जाता है 40% का वह भी इसमें नहीं चाहिए होगा अगर आपकी दिव्यांगता एक परतिसत ह तब भी आप हर महिने 3000 रुपे पैंशन ले सकते हैं अगर 0% भी है दिव्यांगता आपकी तब भी आप 3000 रुपे पैंशन ले सकते हैं साइद आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा तो दोस्तो आपको क्या करना है गूगल पर जाना है और वहां पर लिखना है कुष्ट र रुपे वह अपने बैंक एकाउंट में ले सकते हैं अगर आप इतना कार्य कर लेते हैं तो आपके एकाउंट में 3000 रुपे महिना आना सुरू हो जाएंगे तो यह तिया आपके लिए महत्मुन जानकरी आई होप आपको जानकरी अच्छी लगी होगी आपसे हम निमेदन कर चाहते हैं अगर आप तके टारिक बीडियो को लाइक नहीं किया हैं तो क्रिप्या बीडियो को लाइक कर दिजिए और जासे बीडियो को सेर भी कर दिजिएगा अप से यजजद अब मिलते हैं आपको नेस्ट वीडियो में तब तक कि दूस्ती facilitate जय हिंद जे भारत